मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता दोस्तों, हौसलों से उड़ान होती है। सभी पढ़ें, सभी बढ़ें, comp teria. In the previous lecture of Union Budget on the aspect of the rural area schemes and the government fund for Union Budget 2020-21 and now synthesis of budget 2021 and 22. In the previous lecture, we will discuss the more important topics and gain more knowledge about union budget in the aspect of rural areas and rural schemes. Now, today's lecture, we will discuss about the Unite State for Education, civil, civil, educa-, uh, civil health and to reproduce a bold nation at the great nation and the powerful nation in the aspect of health of Indian civilization. The Union Budget 2021-22 contribute the more money and more schemes for Indian citizens health. Now, बिना समय गवाए मैं ये लेक्चर स्टार्ट करता हूँ। स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए पिछले कुछ वर्षों से भारत सरकार के एजेंडे में बहुत ही कुछ योजनाएं चल रही थीं और इस क्षेत्र में भी भारत सरकार ने कई सुधारों पर पहल की और एक श्रृंखलाबद्ध स्वस्थ नागरिक के लिए अच्छा और अनुकूल माहौल पैदा करने की कोशिश की, जिसमें केंद्रीय बजट 2021-22 में स्वास्थ्य और देखभाल के लिए चौरानवे हज़ार चार सौ बावन करोड़ रुपए आवंटन किया गया है और इसको 2020 और 21 बजट के अनुमान से बताया मैंने, और इस बार इस बजट में इसको बढ़ाकर दो लाख तेईस हज़ार आठ सौ छियालीस करोड़ रुपए किया गया है, जो कि पिछले हेल्थ कंट्रीब्यूशन का 137% ज़्यादा है। अब हम ये देख सकते हैं कि केंद्रीय बजट में एक महत्वपूर्ण स्थान नागरिक स्वास्थ्य को दिया गया है, यानी एक बजट का बहुत बड़ा भाग स्वास्थ्य क्षेत्र पर खर्च की वृद्धि और गुणवत्तापूर्ण कार्यान्वयन की जिम्मेदारी के लिए राज्यों को दिया गया है। केंद्रीय बजट 2021-22 में स्वास्थ्य और देखभाल के लिए आवंटन चौरानवे हज़ार चार सौ बावन करोड़ रुपए से बढ़ाकर दो लाख तेईस हज़ार आठ सौ छियालीस करोड़ रुपए किया गया है, जो एक सौ सैंतीस प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ है। और हम जानते हैं कि स्वास्थ्य में निवेश दुरुस्त आर्थिक समझ का द्योतक होता है और ये जीवन की रक्षा करता है। स्वास्थ्य अच्छा होगा तो मेंटल हेल्थ अच्छा होगा, फिजिकल हेल्थ अच्छा होगा, हर नागरिक डेवलप होगा, हर नागरिक अच्छे से काम करेगा, वो काम के अधिक से अधिक घंटे सहयोग करेगा, अधिक से अधिक काम के घंटे में सहयोग से ज़्यादा कार्य की मात्रा मिलेगी। इसी तरह IT sector में या किसी भी प्रौद्योगिकी सेक्टर में अगर वो एम्प्लॉय जो काम कर रहा है वो स्वस्थ हो तो वो अपनी एनर्जी को हंड्रेड परसेंट दे सकेगा। इस प्रकार से जीवन की रक्षा करने वाला, कल्याणकारी और सुख सामर्थ्य बढ़ाने वाला और उत्पादकता में वृद्धि करने वाला और रोजगारों का सृजन करने वाला ये महत्वाकांक्षी योजना कि बजट को बढ़ा दिया जाए स्वास्थ्य क्षेत्र पर, ये पिछले कुछ वर्षों में भारत सरकार के एजेंडे से एक प्रमुख स्थान हासिल करता जा रहा है। उसे सुधार और पहलुओं की श्रृंखला क्रियान्वित हुई है और यहाँ हम देख सकते हैं कि केंद्रीय बजट एक महत्वपूर्ण साधन होता है, लेकिन फिर भी इसके लिए एक बड़े भाग को यानी कि स्वास्थ्य क्षेत्र पर खर्च में वृद्धि और गुणवत्ता कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदारी काफ़ी हद तक राज्यों की भी बनती है। अगर केंद्र बजट पास भी करता है और राज्य उसको सुचारू तरीके से नहीं चलाते हैं तो उस बजट का कोई मतलब नहीं रह जाता। इसलिए इस वर्ष के केंद्रीय बजट को ऐसी परिस्थितियों के बीच प्रस्तुत किया गया है जबकि कोविड नाइन्टीन महामारी जो कि बहुत बड़ा वैश्विक रिटार्डेशन था हर क्षेत्र के लिए, और हम लोगों ने तीन से चार महीने हाथ पर हाथ रखकर बैठकर सिर्फ बिना काम किए और अपने घरों में बंद होकर और कोविड नाइन्टीन वायरस से बचे और डरे सहमे हम जनताओं के बीच में किस तरह का भय का माहौल था, तो इससे सुरक्षित निकलने के लिए और पूरे भारतवर्ष में भय के माहौल को जो कि कोविड नाइन्टीन से पैदा हुआ है, इसको उस भय से निकालने के लिए केंद्रीय बजट 2021-22 काफ़ी हद तक सहायक मुझे लगता है। आप अपना व्यूज़ दीजिए कि बजट आपको कैसा लगता है। मैं इसे विश्लेषण करके आपको बताऊंगा कि स्वास्थ्य क्षेत्र पर 2021-22 के बजट में क्या नई नई चीज़ें की गई है सरकार द्वारा, और मैं ये समझ सकता हूँ कि सरकार के कदम जहाँ तक भी हों वो मानव हित के लिए हमेशा ही सर्वोपरि रहते हैं और ऐसी अभूतपूर्व परिस्थिति के बीच में बजट पेश किया जाता है, जबकि कोविड नाइन्टीन महामारी विश्व भर में जीवन और आजीविका गंभीर रूप से प्रभावित कर चुकी थी और बड़ी आबादी और उच्च जनसंख्या घनत्व के बावजूद भी भारत में कोरोना संक्रमण के पुष्ट मामले, उससे होने वाली मृत्यु के आंकड़े दुनिया में सबसे कम मिले और महामारी संक्रमण के पूरे वर्ष अधिक से अधिक समय में एक फरवरी 2021 तक भारत में लगभग 1.09 करोड़ कोविड के मामले आए और एक लाख पचपन हज़ार छः सौ तिरपन लोगों ने अपनी जान गंवा दी। वहीं इसके विपरीत यूरोप में चौहत्तर करोड़ और उत्तरी अमेरिका में अट्ठावन करोड़ और इसी तरह की संयुक्त आबादी जो लगभग भारत के समान होती है उसमें छः दशमलव चार करोड़ कोविड मामले सामने आए हैं और मजबूत स्वास्थ्य प्रणाली के बावजूद लगभग पंद्रह लाख मौतें बड़े से बड़े विकसित देशों में हुई हैं। और अगर सितंबर 2020 से भारत के सक्रिय कोविड केस लोड में लगातार गिरावट देखी गई है और 13 फरवरी 2021 तक भारत में लगभग एक दशमलव तीन पाँच लाख ध्यान दीजिएगा, 13 फरवरी 2021 तक भारत में लगभग 1.35 लैक्स एक्टिव केसेस मिले हैं और सितंबर 2020 में कोविड से प्रतिदिन होने वाली लगभग 1000 मौतों का आंकड़ा वर्तमान में अब घटकर 85 हो चुका है। 1000 मौतें जो होती थी वो अब 85 हो गई हैं। और भारत एक महत्वाकांक्षा, महत्वाकांक्षी एक टीकाकरण अभियान भी शुरू कर दिया है, जिसमें अधिक असुरक्षित वर्ग के लोगों पर विशेष ध्यान केंद्रित किया जा रहा है। और अब तक स्वास्थ्य देखभाल और फ्रंट लाइन कर्मियों, फ्रंट लाइन कर्मियों के बारे में आप जान जाइए। फ्रंट लाइन कर्मी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, पीछे सरारों के लिए ध्यान दीजिएगा। फ्रंट लाइन कर्मी का मतलब कि कोविड नाइन्टीन के टाइम में जो भी हमारे सामने से प्रत्यक्ष रूप से कार्य किया जिस कर्मचारियों ने, जो भी गवर्नमेंट सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर या कोई भी संस्थान, संस्थान के वो आदमी जो अपनी जान की बिना फिक्र किए और सामने से काम किए हैं, जैसे सफाई कर्मी, डॉक्टर, नर्स, ये फ्रंट लाइन कर्मी इसमें आते हैं। तो ध्यान दीजिएगा कि फ्रंट लाइन कर्मी जिन्होंने 70 लाख डोज दिए जा चुके हैं उनको भी, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के समय में हर चुनौती का सामना उन्होंने किया है। आप लोग देखे होंगे, काफ़ी हम लोगों को यूट्यूब पे वीडियोस पे देखने को मिला कि किस तरह से कोविड नाइन्टीन के चैलेंजिंग टाइम में डॉक्टर्स ने, नर्सेस ने, सेना ने, मिलिट्री ने, पुलिस ने और सफाई कर्मियों ने और जितने भी फ्रंट लाइन कर्मी हैं, बड़ी से बड़ी समाज सेवी संस्थाओं ने, छोटे से छोटे समाज सेवी संस्थाओं ने, इंडिविजुअल्स ने अपने स्तर पर काफ़ी हद तक सहयोग किया। तो इस तरीके से उनके लिए भी 70 लाख डोज उनको दिए जा चुके। और इस नए बजट में भारत सरकार ने आत्मनिर्भर भारत अभियान पैकेज के परिदृश्य में और जिसके एक भाग के रूप में स्वास्थ्य क्षेत्र को मजबूत करने के लिए कई अल्पकालिक और दीर्घकालिक कदम उठाए हैं, जिसमें तिरपन थोक दवाओं के घरेलू विनिर्माण को बढ़ावा देने के लिए प्रमुख आरंभिक सामग्रियों और ड्रग इंटरमीडिएटरीज का मतलब डीआई और एपीआई के घरेलू निर्माण को बढ़ावा देने के लिए उत्पादन आधारित प्रोत्साहन राशि यानी कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव पीएलआई योजनाओं की घोषणा की है। और इसके साथ साथ स्वदेशी विनिर्माण की लागत को कम करने के लिए बल्क ड्रग पार्क और मेडिकल डिवाइडर पार्क को बढ़ावा देने की योजनाओं की भी घोषणा की जाती है। और स्वदेशी वैक्सीन परीक्षण और विकास को बढ़ावा देने के लिए कोविड सुरक्षा मिशन, जिसमें कि 900 करोड़ रुपए इस तरीके से लगाकर शुरू किया गया था और अब तक बानवे देश कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए भारत से संपर्क कर चुके हैं। और भारत सरकार ने कोविड संकट के दौरान 80 करोड़ लोगों को मुफ्त खाद्यान्न उपलब्ध कराने के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज भी शुरू किया था।
और सत्रह राज्य पहले से ही लाभार्थियों, विशेष रूप से तेरह करोड़ प्रवासी श्रमिकों को, उनके परिवारों को देश भर में कहीं भी सब्सिडी वाला अनाज पाने के लिए एक राष्ट्र एक कार्ड योजना भी लागू की जा चुकी है। और केंद्रीय बजट 2021-22 में स्वास्थ्य और देखभाल के लिए आवंटन चौरानवे हज़ार चार सौ बावन करोड़ रुपए, जो कि 2020-21 के बजट में अनुमान लगाया गया था, और इस बार बढ़ाकर इसको दो लाख तेईस हज़ार आठ सौ छियालीस करोड़ रुपए किया गया है, जो कि 137 परसेंट की इंक्रीमेंट के साथ लागू किया गया है। और स्वास्थ्य में निवेश दुरुस्त आर्थिक समझ का द्योतक कहलाता है ये फैसला। और इसी तरीके से जीवन की रक्षा के लिए कल्याणकारी होता है और सुख सामर्थ्य बढ़ाता है, उत्पादकता में वृद्धि करता है और रोजगार पैदा करता है। इस तरह का स्वास्थ्य क्षेत्र पर ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करने से हमें कई तरह की रोजगार की भी संभावनाएं मिलती हैं। और भारत ने स्वास्थ्य क्षेत्र में सार्वजनिक वित्त की बहुत कम मात्रा खर्च की है और समान स्तर कर राजस्व प्राप्त करने वाले देशों की तुलना में भारत में स्वास्थ्य पर सार्वजनिक व्यय भी असंगत रूप से बहुत कम ही होता है। और कुल स्वास्थ्य व्यय का केवल 30 प्रतिशत सार्वजनिक स्रोत से प्राप्त हुआ है, जिसमें लगभग 70 प्रतिशत निजी व्यय है। और वैश्विक स्तर पर सार्वजनिक व्यय स्वास्थ्य पर कुल व्यय का औसत साठ दशमलव एक प्रतिशत है। और जीडीपी के प्रतिशत के रूप में भारत में सरकारी स्वास्थ्य व्यय पिछले दो दशकों में लगभग एक प्रतिशत पर स्थिर था, लेकिन आर्थिक सर्वेक्षण में मिला है कि सरकार का स्वास्थ्य पर खर्च 2014-15 में जीडीपी का 1.2 प्रतिशत था, जो कि बढ़कर केवल 1.8 प्रतिशत 2020-21 के बजट अनुमान में लगाया गया। और राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 में 2024-25 तक सकल घरेलू उत्पाद का कम से कम 2.5 प्रतिशत तक स्वास्थ्य पर सरकारी खर्च बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है। इसको प्राप्त करने के लिए वित्त आयोग ने 2021-22 के केंद्रीय स्वास्थ्य बजट सकल घरेलू उत्पाद का 0.34 परसेंट की बजाय 0.68 परसेंट ऐसा होना चाहिए, ऐसी उम्मीद जताई गई है। और स्वास्थ्य पर सरकार के खर्च को जुटाने के लिए राज्यों की भी महत्वपूर्ण भूमिकाएं होती हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य लेखा वर्ष के 2015-16 के आंकड़े से अगर देखें तो कुल सरकारी स्वास्थ्य व्यय के प्रतिशत के रूप में केंद्र सरकार का हिस्सा पैंतीस दशमलव छः प्रतिशत था, जबकि राज्य सरकारों का हिस्सा चौंसठ दशमलव चार प्रतिशत था। इसी परिप्रेक्ष्य में प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना, जो कि घोषणा बजट 2021 में छः साल की अवधि में चौंसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए के वित्तीय पर्य के साथ की गई थी, इस योजना का लक्ष्य कौन सी योजना है? प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। ये हर स्तर पर स्वास्थ्य प्रणालियों को मजबूत करती है और प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक स्तर पर। और इसके मुख्य उद्देश्य हैं कि टीयर टू और टीयर थ्री शहरों के साथ साथ ग्रामीण क्षेत्रों में भी स्वास्थ्य में पूंजीगत व्यय का निवेश करे और सार्वजनिक निजी भागीदारियों के अवसर भी उत्पन्न करे। और इसके अलावा विशेषज्ञों ने सुझाया कि इस योजना का उद्देश्य रोग निगरानी तंत्र को भी मजबूत करता है और देश को भविष्य में रोगों के प्रकोप का सामना करने के लिए बेहतर तरीके से तैयार किया जा सकता है। और इसमें चार क्षेत्रीय नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी, पंद्रह हेल्थ इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर, दो मोबाइल अस्पताल और एक national institute for one health की स्थापना की जाएगी। कौन सी योजना है? प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। और इस योजना के भाग के रूप में सत्रह नई सार्वजनिक स्वास्थ्य इकाइयों की स्थापना की जाएगी और तैंतीस मौजूदा इकाइयों को सुदृढ़ किया जाएगा और जन स्वास्थ्य प्रयोगशालाओं को विस्तारित एकीकृत स्वास्थ्य सूचना पोर्टल के माध्यम से जोड़ा जाएगा। राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र को सुदृढ़ करने की योजना बनाई गई है और पांच क्षेत्रीय शाखाएं और 20 महानगरीय स्वास्थ्य निगरानी इकाइयां शामिल की जाएंगी और व्यापक प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल की कवरेज का विस्तार करने के लिए एक सत्रह हज़ार सात सौ अट्ठासी और ग्यारह हज़ार चौबीस स्वास्थ्य और देखभाल केंद्र ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में स्थापित किए जाएंगे। आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना में पांच क्षेत्रीय शाखाओं और 20 मेट्रोपॉलिटन स्वास्थ्य निगरानी इकाइयों का सुदृढ़ीकरण किया जाएगा राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र की। और सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सभी सार्वजनिक स्वास्थ्य लैबों को जोड़ने के लिए एकीकृत स्वास्थ्य सूचना पोर्टल का विस्तार किया जाएगा। पॉइंट ऑफ एंट्री और बत्तीस एयरपोर्ट, ग्यारह बंदरगाह और सात लैंडिंग क्रॉसिंग पे मौजूद तैंतीस स्वास्थ्य इकाइयों को सुदृढ़ करना है और सत्रह नई सार्वजनिक स्वास्थ्य इकाइयों का संचालन, ये मुख्य उद्देश्य होंगे प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना के। इसी क्रम में सात छः सौ दो जिले और बारह केंद्रीय संस्थानों में क्रिटिकल केयर अस्पताल ब्लॉक भी स्थापित किए जाएंगे। और आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र सार्वभौमिक कवरेज प्रणाली के मूल में एक समान और समय पर प्राथमिक देखभाल का प्रावधान और एक मरीज के लिए प्राथमिक देखभाल अवसर स्वास्थ्य प्रणाली के साथ संपर्क का पहला बिंदु माना जाता है। और इस स्तर पर आनुवंशिक पर्यावरण और व्यवहार सहित कई कारकों से उपजी व्यापक अनिश्चितता हो जाती है और अधिकांश बीमारियों को अधिक जटिल इलाज में कठिन और महंगी बीमारियों बदलने की दशा से पहले ही प्राथमिक देखभाल के स्तर पर निपटाया जा सकता है। और भारत में प्राथमिक देखभाल काफ़ी हद तक प्रजनन और बाल स्वास्थ्य के साथ साथ संस्थागत प्रसव सुनिश्चित करने पर केंद्रित है और प्राथमिक देखभाल प्रणाली में सेवाओं का एक बहुत व्यापक पैकेज शामिल होना चाहिए। और 2018 और 2022 के बीच चरणबद्ध रूप से एक लाख पचास हज़ार स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों की सहायता से लोगों को व्यापक प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाएँ प्रदान करने वाली प्रणाली की स्थापना आयुष्मान भारत का एक प्रमुख स्तंभ, जो कि 1 फरवरी 2021 तक एक लाख चार हज़ार आठ सौ साठ स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों को मंजूरी दी गई थी और सत्तावन हज़ार सात सौ सैंतालीस इसमें चालू हो गए थे और अट्ठाईस हज़ार तीन सौ बीस C H C, H W C और अट्ठारह हज़ार नौ सौ बहत्तर पी एच सी और एच डब्ल्यू सी और छत्तीस सौ पैंतीस यू पी एच सी और एच डब्ल्यू सी शामिल है। और प्रजनन और बाल स्वास्थ्य, संक्रामक रोग, गैर संक्रामक रोग जैसे कि उच्च रक्तचाप, मधुमेह, स्तन और गर्भाशय ग्रीवा के कैंसर से संबंधित सेवाएँ भी ये प्रदान करेंगे। इनके द्वारा दी जाने वाली सेवाओं का विस्तार किया जाएगा और मानसिक स्वास्थ्य, नेत्र विज्ञान, मुख स्वास्थ्य, जरा चिकित्सा और उपशामक देखभाल, अभिघात देखभाल के साथ साथ स्वास्थ्य वर्धन और योग जैसी स्वास्थ्य देखरेख गतिविधियां भी शामिल की जाएगी। इन केंद्रों पर दवाएं और नैदानिक सेवाएं निःशुल्क प्रदान की जाती हैं और इसके अलावा सामुदायिक स्तर पर स्वास्थ्य रिकॉर्डों का डिजिटलीकरण करने और उन्हें जिला अस्पतालों से जोड़ने पर भी जोर दिया जाता है। एक फरवरी 2021 तक एच डब्ल्यू सी में मुख कैंसर के लिए 3.27 करोड़ से अधिक लोगों की जांच की गई थी और 1.21 करोड़ महिलाओं में सर्वाइकल कैंसर की जांच की गई थी और 1.78 करोड़ से अधिक महिलाओं को स्तन कैंसर के लिए जांचा गया था। और उच्च रक्तचाप के लिए six five three two eight one eight two लाभार्थियों की जांच की गई और मधुमेह के लिए five three two one two five one seven लाभार्थियों की जांच की गई। और एक दिसंबर 2020 तक देश में कार्यरत डब्ल्यू एच सी में three three zero seven nine five one योग और स्वास्थ्य देखभाल सत्र आयोजित किए गए थे और कोविड नाइन्टीन संक्रमण के बाद तेईस हज़ार आठ सौ सत्रह एच डब्ल्यू सी ने टेली परामर्श शुरू किए हैं। और अब तक देखें तो सत्तासी हज़ार पचासी हज़ार सत्तासी लाख पचासी हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रोगियों ने टेली मेडिसिन सेवाओं का लाभ उठाया है। केंद्र सरकार की आयुष्मान भारत के साथ साथ प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना के तहत एच डब्ल्यू सी के निरंतर विस्तार और मजबूती के लिए भी धन का आवंटन किया गया है। इसके बाद जो योजनाएं चलाई हैं सरकार ने, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, P M J A Y इसमें स्वस्थ प्रणाली कितनी भी प्रभावी क्यों ना हो, लोगों को द्वितीयक और तृतीयक देखभाल की आवश्यकता बनी रहती है। और आयुष्मान भारत कार्यक्रम के दूसरे स्तंभ P M J A E जैसी योजना के अभाव में गरीब मरीजों को अवसर देरी से उपचार करवाने या उपचार बिल्कुल न करवाने के अलावा कोई विकल्प नहीं मिलता है। लेकिन भारत में लगभग छः करोड़ लोग उपचार पर होने वाले आकस्मिक व्यय के कारण गरीबी रेखा से नीचे आ जाते हैं। और P M J A Y अस्पताल संबंधी खर्च के लिए पाँच लाख रुपए के वार्षिक स्वास्थ्य कवर के साथ सबसे गरीब और सबसे कमज़ोर परिवारों को लगभग 10.74 करोड़ रुपए प्रदान करके इस स्थिति को सुधारने का प्रयास करता है। P M J A Y के तहत कई स्वास्थ्य बीमा योजनाओं को समेकित करके सरकार ने वन नेशन वन स्कीम की दिशा में एक बड़ा कदम उठाया और इससे हमें पता लगा अंततः और इस प्रकार से अंततः ये सुनिश्चित हुआ कि सभी नागरिक देश में कहीं भी द्वितीयक और तृतीयक स्वास्थ्य सेवाओं के समान पैकेज का लाभ उठा सकते हैं, चाहे वो किसी भी राज्य में निवास करते हों। अब हम अगर देख लें तो स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत 2021 से 2026 तक की पाँच वर्ष की अवधि में एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ अठहत्तर करोड़ रुपए के कुल वित्तीय आवंटन के साथ शहरी स्वच्छ भारत मिशन 2.0 लागू किया जाएगा, जिसमें कि संपूर्ण मल स्लज प्रबंधन और गंदे जल का संशोधन होगा, स्रोत में ही कचरे को अलग अलग कर देगा और सिंगल यूज प्लास्टिक में कमी लाया जाएगा। निर्माण और ढहाने की गतिविधियों से उत्पन्न मलबे के प्रबंधन से वायु प्रदूषण में कमी आएगी और बड़े बड़े कचरा स्थलों का बायो रेडी रिमेडिशन किया जाएगा। इसी प्रकार से आज का लेक्चर यहीं तक। अगले लेक्चर में मैं इसी पॉइंट को कंटिन्यू करूंगा। ये बहुत ही ब्रॉड पॉइंट है। मैं इस लेक्चर को दो पार्ट में दूंगा। आज मैंने पार्ट वन दिया है स्वास्थ्य पर, बजट में स्वास्थ्य पर क्या खर्च हुए, पिछले योजनाओं में क्या खर्च हुए, किस प्रकार से C H C, W S C और कई प्रकार की प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर योजनाएं और स्वास्थ्य योजनाओं का लाभ लिया। हमने गोल्डन कार्ड से पाँच लाख रुपए तक की जो भी मुफ्त सरकारी सहायता और चिकित्सा सेवा थी उसके बारे में चर्चा की। जो बजट दिया गया 2014 से लेके 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 और जो भी लक्ष्य निर्धारित किए गए थे वहाँ तक की सारी बजट की ब्यौराओं को हमने लिया कि स्वास्थ्य क्षेत्र पर केंद्र सरकार ने कितना बजट आवंटन किया और उसके लक्ष्य कहाँ तक पूरे हुए। अब हम दूसरे लेक्चर में इन्हीं योजनाओं के बारे में और भी रोचक योजनाओं के बारे में जानेंगे कि स्वच्छ भारत, स्वस्थ भारत और स्वास्थ्य के परिप्रेक्ष्य में जो योजनाओं की प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना और स्वास्थ्य और देखभाल क्षेत्र के व्यय जितने भी करोड़ों रुपए में हुए हों और स्वस्थ नागरिक को सशक्त राष्ट्र का निर्माण बनाने के लिए कौन-कौन सी योजनाएं इस बजट में लाई गईं और पिछली योजनाएं जो बजट में चलाई गईं उसमें उस योजना का लाभ कितने परसेंट जनता तक पहुंचा, इस पर हम विश्लेषण करेंगे। आज भी मैंने बहुत पूर्ण महत्वपूर्ण बिंदुओं को डिस्कस किया है। आज का लेक्चर बहुत ज़्यादा लंबा हो गया। तो गाइस, आज का लेक्चर आपको कैसा लगा, ये लेक्चर याद रखिए, ये union budget के तहत जो भी अलग-अलग सेक्टर्स में बजट का आवंटन हुआ है या हुआ था उसके विश्लेषण मैं कर रहा हूँ। इसी क्रम में बहुत से क्वेश्चन U.P. pcs और यूपी समीक्षा अधिकारी में आएंगे और किसी भी प्रांत के पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जाम्स में इस बजट से बहुत ही क्वेश्चन फंसेंगे। मैं आज आपसे कह रहा हूं, एग्जाम्स के बाद आप मिलिएगा, एक से दो प्रश्न हमारे प्रत्येक लेक्चर से होंगे। और इस प्रकार से आज मैं अपने लेक्चर को विराम देता हूं। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए कि आज का ये लेक्चर आपको union budget का on the aspects of union health and union health schemes organised by India government on 2020-21 and the and new schemes launched by the India government, what will be the effect on the Indian citizens on the this health schemes। तो इस विषय पे मेरा आज लेक्चर था। लेक्चर दो पार्ट में है, ध्यान रखिएगा। आज पहला पार्ट था। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें आज का union budget का aspects of the human health आपको कैसा लगा। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। कोई भी लक्ष्य मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं, हारा वही जो जमकर लड़ा नहीं। सभी पढ़ें, सभी बढ़ें। comp teria। धन्यवाद।